Hello beautiful souls, welcome to thewolfmelodies. सबसे पहले रेडी होते हैं airport के लिए। मैंने लुक मिनिमलिस्टिक रखा था because it was a morning flight और परफ्यूम के बिना तो मेरा चलता ही नहीं है, सो परफ्यूम लगा लिया। Let's go to Delhi airport. रास्ते में कार में सीएनजी डलवाया और उसके बाद तीन आवर ड्राइव करके हम पहुँचे दिल्ली। क्योंकि हमें airport का रास्ता नहीं पता था तो हमने मैप लगाया and being a map expert रास्ता मैंने ही बताया। और ये टाइम था जियो सबमिट का, तो सब जगह airport बहुत सुंदर लग रहा था। फिर हमें काले महात्मा गांधी दिखे, उन्हें प्रणाम करके हम पहुंच गए airport. फिर बहुत ज़ोरों की भूख लगी थी तो हम सीधा लाउंज में चले गए और सच्ची में यार लाउंज का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था। यहाँ पर रम वाइन सब था और मैंने सादा खाना खाया ऑब्वियसली। <laughs> और क्योंकि at this time I was pregnant with Pranu, तो अपने daily medications Lee which is non skippable, जिसमें इंक्लूडेड थे आयरन्स, कैल्शियम्स। उसके बाद ब्रेकफास्ट में I had muffins and bread jam. क्योंकि मुझे प्रेगनेंसी में बहुत ज़्यादा मॉर्निंग सिकनेस रहता था तो मैंने नाश्ता हल्का रखा। यहाँ पर बहुत ज़्यादा ऑप्शंस थे लेकिन मुझे नाश्ता सिंपल ही रखना था तो मैंने थोड़ी सी कोक ले ली थी साइड बाय। और मैंने कुछ मफ़िन्स फ़्लाइट के लिए भी ले लिए थे क्योंकि I am a pastry lover और हो ही नहीं सकता कि मैं मफ़िन्स देखकर जो कि फ्री थे <laughs> वो एक दो नहीं लेकर जाऊँ फ़्लाइट में, तो वो मैंने उठा लिए। <laughs> अब पेट पूजा के बाद टाइम हो गया था airport एक्सप्लोर करने का। Airport पर अपनी ही अलग दुनिया बसती है, सब कुछ अवेलेबिलिटी है और वो भी फाइव स्टार लेवल। मैंने यहाँ पर बहुत सारी बुक्स देखी, फिक्शन, नॉन फिक्शन और स्टोरी बुक्स, मोटिवेशनल बुक्स, मतलब हर तरह की बुक यहाँ पर अवेलेबल थी। और मुझे बुक्स पढ़ना बहुत पसंद है, लेकिन क्योंकि मुझे अभी उदयपुर ट्रैवल करना था इसलिए मैंने कोई बुक नहीं ली क्योंकि वो एक्स्ट्रा लगेज हो जाता। तो मैं सोच रही थी कि वापस आने पर I will purchase another book, लेकिन फॉर now मैंने अपना मन संभाल लिया। उसके बाद हम गए वेटिंग एरिया में और मैं रास्ते में देख रही थी कि airport बहुत साफ़ सुथरा है। ये वॉल डिज़ाइन काफ़ी सुंदर लग रहा था और वेटिंग एरिया में एक soda can kind of a place था जहाँ पे आप मनी डालो तो आपको कैन मिल जाएगा। और ये कुछ व्यू था हमारे वेटिंग एरिया से। मैं काफ़ी इन्जॉय कर रही थी और हमें वन आवर वेट करना पड़ा टू बोर्ड। पता नहीं क्या था, हमारी फ़्लाइट डिले हो गई थी या कुछ ऐसा था कि जो टाइम था हमारा बोर्डिंग का उससे लेट हमने बोर्ड किया। लेकिन मेरे को मज़ा आ रहा था क्योंकि it was my first experience to sit in an aeroplane, तो मुझे तो बहुत छोटे बच्चों के जैसे excitement हो रही थी। भाई बचपन का सपना पूरा हो रहा था तो थोड़ा excitement तो बनता है, इसलिए I was literally enjoying each and everything. हमारे आगे वाली सीट पे दो फॉरेनर्स भी बैठे हुए थे और उनके साथ मतलब इंडियन था, तो वो लोग भी आपस में काफ़ी कम्युनिकेट कर रहे थे। हालांकि वो ज़्यादा ओपन नहीं लगे कॉन्वर्जेशन के लिए, इसलिए मैंने उनके साथ कॉन्वर्जेशन स्टार्ट नहीं किया। बट I was happy कि हाँ, वहाँ पे मतलब हर तरह के लोग थे और सब अपना अपना, मैं ऑब्ज़र्व कर रही थी बैठ के सबको, तो मुझे तो बड़ा मज़ा आ रहा था।
बोर्डिंग वाला रास्ता थोड़ा लंबा था और मतलब काफ़ी वेट करना पड़ रहा था क्योंकि चेकिंग वहाँ पर भी होती है। बहुत सारे लेवल्स ऑफ चेकिंग है airport पे, तो हर स्टेज पे डिफरेंट काइंड ऑफ चेकिंग होती है। बस मुझे तो ये था कि कब ये लोग हमें जाने दे, कब हम एयरप्लेन एयरप्लेन में बैठे और कब एयरप्लेन takeoff करे। और ये सब सोच सोच के मुझसे excitement हैंडल नहीं हो रहा था, लेकिन स्टिल हमें वेट तो करना ही था। हमें हमारा सामान ढोकर हम लोग चल रहे थे, इतने भारी भारी बैग्स थे, तो हाँ वो सब चल रहा था। और ये था हमारा प्लेन जिस पे हम लोग बैठने वाले थे। और फिर हमने अपनी सीट ली और मैंने सारी मैगज़ीन चेक करी, जितने भी मैगज़ीन्स मेरी सीट पर अवेलेबल थी मैंने सारी खोली। उसमें एक सेफ्टी मैनुअल था जिसे मैंने आगे पीछे घुमाकर वापस रख दिया था, जिसे मैंने ज़्यादा पढ़ा नहीं था। और ये थी मेरी टिकट्स और हम जा रहे थे उदयपुर सिटी ऑफ लेक्स। तो यही वो सेफ्टी मैनुअल है जिसे मैंने घुमा फिरा कर वापस रख दिया, जिसे ज़्यादा पढ़ा नहीं। आपको दिखा रही हूँ, <laughs> अगर आप पढ़ना चाहते हो आप रोक कर पढ़ सकते हो, बट मैंने नहीं पढ़ा। और ये था उदयपुर का एक सीनिक मैगज़ीन कि वहाँ पर क्या क्या है। लिटरली मुझे तो बड़ा मज़ा आ रहा था यहाँ पर बैठ कर। फिर मैं रनवे ऑब्ज़र्व कर रही थी और हमारे साथ में ही प्लेन, एक और प्लेन खड़ा था और मैं वेट कर रही थी कि कब हमारा प्लेन takeoff किया करेगा। और ये हम लोग डिस्कस कर ही रहे थे कि फिर फ़्लाइट ने takeoff किया और ये मंज़र कितना ही एक्साइटिंग और ख़ूबसूरत था। हमारी फ़्लाइट सिर्फ डेढ़ घंटे की थी तो हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं था और मुझे देखना था कि किस तरह से वो फील रहता है कि जब कहते हैं सब बादलों के ऊपर एयरप्लेन उड़ता है तो वो बादल नीचे हम ऊपर <laughs> वो फील क्या है, तो मुझे वो फील करना था क्योंकि छोटे थे ना जब, तो ये काफ़ी आइडियल सिचुएशन थी कि कभी हम भी प्लेन में बैठेंगे। सबकी होती है, जैसे हम बचपन में देखते थे, क्योंकि पहले इतना ज़्यादा अफोर्ड सब नहीं कर पाते थे, हम सब मिडिल क्लास से ही आते हैं तो हम सब नहीं अफोर्ड कर पाते थे, लेकिन हम सबके सपने ज़रूर बड़े थे। तो वही आज सपना मेरा पूरा हो रहा था। सो <laughs> मैं बहुत एक्साइटेड थी और बार बार यही बात बोल रही हूँ क्योंकि in reality it means a lot कि आप अपने कमाए हुए पैसों से, अपने हार्डवर्क से कुछ अचीव कर रहे हो। तो इस चीज़, ये जब ये फीलिंग आती है ना, तब एक्सपीरियंसेस ना और भी ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं और और भी ज़्यादा ओवरवेलमिंग हो जाते हैं। इसमें कुछ भी बुराई नहीं है क्योंकि हम हम ऐसे ही बड़े हुए हैं और यही हमारे रूट्स हैं, यही हमारे ट्रेडिशंस हैं। और ये इतना खूबसूरत लग रहा था कि सच में फ़ील आ रही थी कि आज मैं ऊपर आसमां नीचे। कुछ चीज़ें फर्स्ट टाइम experience में ओवरवेलमिंग होती हैं और ऐसे मोमेंट्स हम दोबारा फील नहीं कर पाते when we try that experience again. तो मैं बस आँख भर कर इस दृश्य को अपने मन में बसा रही थी और ग्रेटफुल थी। फिर हमने फ़्लाइट की तरफ से फ़ूड दिया गया और हमने थोड़ी देर मूवी भी देखी थी। ये एक बन जैसा कुछ था और हमें वाटर बॉटल मिली थी, फ्रूटी थी और कुछ बिस्किट्स और एक सॉस का पैकेट था उसमें। फिर हमने मूवी देखी थी और क्योंकि फ़्लाइट छोटी थी तो हमने थोड़ी देर मूवी भी देख ली थी। Then we reach to Udaipur. Udaipur का welcome ही बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल था। आपको फील आ जाती है कि ये सिटी आपसे कह रही है, पधारो मारे देश। यहाँ चारों तरफ ग्रीनरी ग्रीनरी है। जब हम एयरप्लेन से उतरे तो हमारे लिए वहाँ पर एक बस खड़ी थी जिसने हमें रिसीव किया और मुझे लगा था कि पता नहीं कितने ही दूर जाना है कि हमें बस से जाना पड़ेगा, और मैं मजाक नहीं कर रही कि सिर्फ दस कदम <laughs> दूर बस ने हमें उतार दिया था। और हम सब बस वाले ना लिटरली हंस ही रहे थे इस बात पर कि यार ये तो हम चल कर भी चले जाते, इतना इतना भी नहीं है कि हम लोग इतना सा नहीं चल पाते। तो जब पीछे प्लेन देख रहे हो वही हमारा प्लेन था, तो इतना से डिस्टेंस के लिए भी इन्होंने हमें बस प्रोवाइड किया था। और ये था हमारा एरिया जहाँ पर हमें हमारे बैग्स पिकअप करने थे, तो हम सब वेट कर रहे थे हमारे बैग पिकअप करने का। और यहाँ पे welcome to Udaipur लिखा हुआ था और कुछ एडवर्टीज़मेंट चल रहे थे, तो हम वेट कर रहे थे हमारे बैग्स आने का। फिर हम लोग गए हमारे होटल रूम और रास्ते में हमने बहुत सारे पहाड़ देखे और जो सज्जनगढ़ फोर्ट, मतलब फोर्ट्स भी आते हैं और पहाड़ भी आते हैं। क्योंकि अभी हम उदयपुर की मेन सिटी से काफ़ी दूर थे तो ये जगह फिर भी एक सिटी वाइब ही दे रही थी। जो रियल उदयपुर है ना वो ओल्ड सिटी में बसता है और अभी हम न्यू सिटी में थे। न्यू सिटी में भी नहीं कहूँगी मैं, हम उदय airport से उदयपुर ट्रैवल कर रहे थे तो रास्ते में एक सिटी वाइब ही थी, लेकिन आप बहुत सुंदर सुंदर पहाड़ देख सकते हो, ऐसा ही सारा रास्ता था। और फिर हम लोग इवनिंग में ना चले गए थे लेक पिचोला, जो वहाँ का बहुत फे, फेमस लेक है। आप देख सकते हो कि सारा वाइट वाइट है ये पूरा का पूरा लेक और इतना सुंदर लग रहा था ये कि ना आँखों को डिलाइट है ये। <laughs> ये प्लेस सच में आँखों को ना प्लेजेंट वाइब्स देते हैं। और फिर हमने थोड़ा बहुत रेस्ट भी किया वहाँ पर। अभी तो आपको बहुत सारे सुंदर व्यूज़ दिखाने हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना चैनल को और मेरी जो आने वाली वीडियोज़ हैं उनका वेट करना, क्योंकि मैं लिटरली बोल रही हूँ कि अगर आप उन वीडियोज़ को देखोगे ना आपको पता चलेगा कि उदयपुर सच में बहुत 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 खूबसूरत जगह है। मैं बयां नहीं कर पाऊँगी कि उसकी खूबसूरती क्या है ओल्ड सिटी की। तो आप आ, मेरे साथ बने रहना और चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूर याद रखना। और मैं आपसे मिलूँगी अपनी अगली वीडियो में। ये था मेरा airport vlog और अब हम चलते हैं होटल में और सो जाएंगे चुपचाप। Stay tuned for exploring Udaipur with me. Thank you.